Hello guys, welcome back to my channel. तो मैंने स्टार्ट किया है A to Z letter से स्टार्ट होने वाली recipe. तो ये मेरा आज का लेटर है सी। तो सी से मैं बना रही हूँ capsicum ki sabji, वो भी besan वाली। तो चलो बिना टाइम वेस्ट के recipe स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले एक कढ़ाई ले लो, उसमें डाल दो besan और besan को गैस की मीडियम फ्लेम पे एकदम अच्छे से इसको भून लेना है, ठीक है। कंटिन्यूस इस तरह से चलाते हुए ही भून लेना, नहीं तो besan जल जाएगा। तो थोड़ी ही देर में besan का कलर एकदम गोल्डन ब्राउन कलर का हो जाता है और इसमें एकदम अच्छे से खुशबू आने लगती है, ठीक है गाइस। तो देख सकते हो besan एकदम अच्छे से मैंने इसको भून लिया है और इसका कलर भी एकदम अच्छे से चेंज हो गया है। तो गैस को कर लेना है बंद और besan को ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। तो यहाँ पर मैंने ले ली है एक कढ़ाई। कढ़ाई में डाल देना है oil और oil को एकदम अच्छे से गर्म होने देंगे। तो oil गर्म हो गया है गाइस। तो इसके बाद इसमें डाल देना है rai और अभी मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा jeera। इसके बाद इसमें मैं डाल दूंगी capsicum. तो मैंने capsicum को एकदम छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। तो पूरी capsicum इसमें डाल देनी है। इसके बाद इसको एकदम अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लेना है। और गाइस capsicum की ये besan वाली sabji एक बार बनाओगे तो बार-बार बनाओगे, इतनी testy बनती है और बहुत ही जल्दी से भी बन जाती है। तो देख सकते हैं मैंने एकदम अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। तो अभी मैं इसको ढक्कन लगाकर दो मिनट के लिए पका लूँगी। तो दो मिनट हो गई है गाइस। तो capsicum थोड़ी बहुत पक गई है। तो इसके बाद इसमें एक एक करके सारे मसाले ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ red chilli powder. इसके बाद इसमें डाल देंगे haldi powder और फिर इसमें डाल देंगे dhaniya powder और इसके बाद इसमें डाल देना है नमक स्वाद अनुसार। तो देख सकते हो मैंने सारे एक एक करके सारे इसमें मसाले डाल दिए हैं। इसके बाद इसको एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है और वापस ढक्कन लगाकर इसको पका लेंगे पाँच मिनट के लिए गैस की लो फ्लेम पे, ठीक है। तो अभी मैं ढक्कन लगा रही हूँ और पाँच मिनट के लिए पका लूँगी। पाँच मिनट हो गई है गाइस। तो एक बार मैं चेक कर लेती हूँ। तो देख सकते हो इस तरह से तेल छूट रहा है नीचे से। तो इसके बाद इसमें डाल देना है हाफ लेमन जूस। इसके बाद इसको वापस एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है और ढक्कन लगाकर दो मिनट के लिए पका लेंगे। दो मिनट के बाद इसमें ऐड कर देंगे besan। जो besan हम लोग ने भून लिया था वो besan इसमें अच्छे से मिला लेना है और इसके बाद इसको एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये देख सकते हो वापस ढक्कन लगाकर दो मिनट के लिए पका लेंगे। दो मिनट के बाद ये देख सकते हो capsicum ki sabji हमारी besan वाले बनकर तैयार भी हो गई है। कितनी अच्छी बनी और कितनी जल्दी से भी बन गई है, है ना गाइस। तो एक बार ज़रूर ट्राई करने वाली recipe आपको बहुत ही पसंद आएगी, ठीक है गाइस। Thank you.